हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि whatsapp group में ओनली एडमिन मैसेज इसको कैसे करते हैं। इसमें होता क्या है कि अगर आपने कोई ग्रुप बनाया है और आप चाहते हैं कि केवल एडमिन ही जो है उस पर मैसेज कर पाए, तो जितने एडमिन होंगे उस ग्रुप में मैसेज कर पाएँगे अगर आप ये वाली सेटिंग चालू कर देते हैं तो। तो कैसे किया जाता है सेटिंग को चालू, तो उसके लिए जो है सबसे पहले आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये हमारा एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है, इसको जो है हम ओपन कर लेते हैं। एक हमारा ग्रुप है बी आर एस फुटबॉल, इस पे जो है हम क्लिक कर देते हैं। अब मान के चलिए इस ग्रुप में जो है मैं ये चालू करना चाहता हूँ कि केवल एडमिन ही जो है इसमें मैसेज कर पाए। तो इसको चालू करने के लिए आपको जो है ग्रुप के ऊपर की तरफ यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो थोड़ी सी जो है आपको नीचे की तरफ आना पड़ेगा और यहाँ पे जो है आपको ग्रुप परमिशन का ऑप्शन जो है देखने को मिलेगा। तो ये वाले ऑप्शन पे जो है आपको कर देना है क्लिक। अब जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको सेंड मैसेज का जो है ऑप्शन जो है देखने को मिलेगा और ये जो है चालू होगा। तो इसको जो है आपको बंद कर देना है। जैसे ही बंद करेंगे तो यहाँ पे जो सेटिंग है वो चालू हो चुकी है। इसको बंद करने पर जो है सेटिंग चालू हो जाती है। अब यहाँ पे क्या होगा कि जैसे ही मैंने इसको बंद कर दिया है तो यहाँ पे जो है लिख कर आ रहा है कि केवल ग्रुप का एडमिन ही जो है इस ग्रुप में मैसेज कर पाएगा, बाकी के कोई भी लोग जो है इस ग्रुप में मैसेज नहीं कर पाएँगे। जो ऐड हैं, जो ग्रुप के एडमिन नहीं है, वो जो है इस ग्रुप में मैसेज नहीं कर पाएँगे। ठीक, तो इस प्रकार से जो है आप whatsapp group में ओनली एडमिन मैसेज वाली सेटिंग को जो है चालू कर सकते हैं। इस वीडियो में केवल इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा।